क्या कहते हैं उसे, विंड जो है काफ़ी तेज़ी से फ्लो कर रही है, तो थोड़ा सा फ्लक्चुएशन था नेटवर्क में, तो वही ठीक करने में लगा था कि क्या मालूम अभी अगर ज़्यादा ही कुछ हो जाता है तो शायद नेट पर बंद, नेट जो है वो बंद पड़ जाए, वाईफाई बंद पड़ जाए। लेकिन हम कुछ अच्छा काम कर रहे हैं और अच्छा काम में जो है वो दिक्कतें आती रहती है, और ये दिक्कतें को पार करने जाने को, ठीक है, ये दिक्कतों को पार करने वाले को ही वॉरियर कहते हैं। तो कैसे हो मेरे वॉरियर्स, कैसे हो मेरे वॉरियर्स, बताओ कैसे हो warriors. Hello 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 Tanuja, hello Sakshi, hello Somnath, चलो आ जाओ जल्दी जल्दी जल्दी। Hello Priya Chauhan, welcome welcome to BioKattaa. चलिए चलिए आ जाओ जल्दी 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 आ जाओ, चलो आ जाओ चलो। अरे हिमांशु आ गए, Divya hello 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 hello, चलो आ जाओ जल्दी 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 आ जाओ। बाकी के बच्चों को भी बुला लो, थोड़ा सा लेट हो गया है लेकिन लेट बट थेट जो है मैं आ गया हूँ। सो, आज जो है हम मैक्रोमोलिक्यूल जो है वो खत्म कर देंगे, और कल जो है इस चैप्टर का लास्ट सेशन होगा, that is enzymes, ठीक है। एंजाइम जो है वो थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है इस चैप्टर में, इसलिए मैंने उसको सेपरेट जो है वो वन आवर रखा है। काफी डिटेल में जो है हम पढ़ेंगे एंड uh, इसीलिए जो है उसको सेपरेट एक वन आवर रखा है। लेकिन uh, आज जो है वो मैक्रोमोलिक्यूल्स में यानी कि proteins, nucleic acids and polysaccharide जो है वो खत्म कर देंगे, साथ ही में प्राइमरी एंड सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन में, ठीक है। आते ही लाइक ठोक देने का आपने को इधर, ठीक है। चलो जो जो आए हैं चलो लाइक ठोक दो, लाइक से शुरुआत करने का है। चलिए लाइक से शुरुआत करो, जिन्होंने लाइक नहीं किया अब तक जो है वो लाइक कर दो, ठीक है। एंड uh, यहाँ पे जो है वो UNACADEMY स्पेशल क्लासेस पे जो है फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि ये जो पूरी आप देख सकते हो, ये जो पूरा हम कोर्स कर रहे हैं WARRIOR BATCH का, जैसे ही चैप्टर खत्म होता है उसकी मॉक टेस्ट जो है वो UNACADEMY स्पेशल क्लासेस में ली जाती है। वहां पे लीडर बोर्ड आता है और वहां पे जो है आपका पूरा रिपोर्ट आ जाता है। तो इसीलिए जो है वो आप मुझे UNACADEMY में फॉलो कीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, UNACADEMY आप जो है डाउनलोड कर लो और जो है वो शुभम मुले की लिंक पे जो है वो सर्च कर लो doctor Shubham Mule NEET U G section में, या फिर नीचे लिंक जो है दिया है उसमें क्लिक करके जो है सीधा मुझे फॉलो कर दो, आपको लेक्चर के अपडेट्स मिल जाएंगे। साथ ही में ये सारे सेशन जो होते हैं हमारे, इसके P D F, D P Ps, doubt session जो है वो हम TELEGRAM पे जो है वो करते हैं। TELEGRAM चैनल का नाम है डॉक्टर शुभम मुले, या फिर आप एट the rate BioKatta search करके भी जो है वो TELEGRAM चैनल से जो है वो जुड़ सकते हो, ठीक है। हेलो गाइज, हेलो गाइज, जो जो आए हैं ज्वाइन हुए हैं उनको हेलो। और यही मैं मॉक टेस्ट के बारे में बात कर रहा था। जैसे ही हमारा कल एंजाइम्स खत्म हो जाएगा, हम जो है वो मॉक टेस्ट रखेंगे इसी चैप्टर के ऊपर, ठीक है। दो मॉक टेस्ट तो होंगे ही, तो कल मैं आपको जैसे एंजाइम खत्म होगा कल के सेशन में इसका टाइम टेबल आपको मॉक टेस्ट का बता दूंगा, ठीक है। साथ ही मैं आपको कल मैं डीपीपी डीपीपी भी दे दूंगा इस टॉपिक की, ठीक है। तो आपको डीपीपी सॉल्व करके परसों हम इसका डीपीपी सेशन लेंगे और उसी दिन जो इसका मॉक टेस्ट भी हो जाएगा, ठीक है। साथ ही में मेरा एक अनदर चैनल है that is entertainment कट्टा, ई कट्टा, जहां पे मैं एंटरटेनिंग वीडियोस बनाता हूँ, व्लॉग्स बनाता हूँ, ठीक है।
शायरीज करता हूँ, पोएम्स लिखता हूँ, तो वो भी जो है आप देख सकते हैं, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन में इस चैनल की लिंक है, आप एट the rate ई कट्टा सर्च करके जो है इस चैनल से जुड़ सकते हैं। अगर आपका मन हो, आपका जो है इंटरेस्ट है ऐसी बातों में, या आपको बोर होता है जब पढ़ाई करके, तो आप जो है ये चैनल देख सकते हैं, ठीक है। So let's start with today's topic, ठीक है। आज की टॉपिक जो है शुरुआत करते हैं। तो आज जो है हम देखने वाले हैं that is शुरुआत जो हम करेंगे that is from metabolites, ठीक है। तो हमको एक चीज मालूम है, हमको एक सिंपल सी एक चीज मालूम है कि मेटाबोलाइट जो है वो क्या होते हैं, कैसे होते हैं, ठीक है। तो उनके बारे में जो है हम देखेंगे सबसे पहले। तो देखो सबसे पहले what is metabolism, ठीक है। ये तो हमको मालूम है कि हमारे लिविंग बॉडी में, ठीक है, हमारे लिविंग बॉडी में जितनी भी रिएक्शंस होती है, all reactions in living body, इसको हम क्या कहते हैं, मेटाबॉलिज्म कहते हैं, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं, we call it as a metabolism. तो इसके दो पार्ट्स होते हैं बेटा, ठीक है। एक होता है कैटाबॉलिज्म, एक होता है एनाबॉलिज्म, ठीक है। तो कैटाबॉलिज्म मतलब क्या, अगर अभी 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 सपोज सिंपल सा एक आप एग्जांपल लेने ले ले हम, ठीक है। तो अगर मेरे पास कोई एग्जांपल है, ठीक है, तो ये सपोज अभी मेरे पास ये टूथपेस्ट है, ठीक है, ये टूथपेस्ट है। अभी ये टूथपेस्ट के एक होल है, अभी इसका मैं ढक्कन निकाल दे रहा हूं, तो ये क्या कर रहा हूं मैं, ब्रेक कर रहा हूं, ठीक है, ये बॉडी को ब्रेक कर रहा हूं। जब भी हम बॉडी को ब्रेक करते हैं that is a catabolism, ठीक है। और अभी मैं इसके ऊपर ढक्कन लगा रहा हूं, अभी मैं इसके ऊपर ढक्कन लगा रहा हूं, ठीक है। सो अभी ये ढक्कन लगा रहा हूं तो this will be the anabolism, ठीक है। Breaking of molecules is a catabolism, making of molecules is a anabolism. अगर इसको हम बायोलॉजिकली देखना चाहे तो देखो C O two plus H two O in presence of sunlight it gives glucose. तो यहां पे हम मॉलिक्यूल फॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। ग्लूकोज जो है स्टोर होता है in the form of starch, ठीक है, प्लांट बॉडी में, और हमारे बॉडी में जो है हम खाते हैं स्टार्च खाते हैं, ठीक है, हम पत्ते फूल खाते हैं तो हमारे बॉडी में आ जाता है, उससे हम ग्लूकोज लेते हैं। और फिर ये हमारे बॉडी में क्या होता है, ये ग्लूकोज का जो है ब्रेकडाउन होता है थ्रू the respiration, ठीक है, इसका ब्रेकडाउन करते हैं हम, ठीक है। या फिर हम जो आप कह सकते हो ग्लूकोज का नहीं, हम जो है वो पॉलीसेकेराइड्स खाते हैं, यानी कि स्टार्च जो है फॉर्म में खाते हैं हम, ठीक है, स्टार्च फॉर्म में स्टोर होता है, ये स्टार्च हम खाते हैं और इसका कन्वर्जन हम ग्लूकोज में करते हैं, सिंपल ग्लूकोज, और उसका भी रिस्पिरेशन करके उससे जो एनर्जी मिलती है वो हम ए टी पी के फॉर्म में जो है वो ट्रैप कर लेते हैं। So that is a catabolism, ठीक है। तो ये मैं क्यों बता रहा हूं मेटाबॉलिज्म और कैटाबॉलिज्म, देखो ये सारे मेटाबॉलिज्म के लिए जो है वो तरह तरह के हमें क्या लगते हैं, केमिकल्स लगते हैं, ठीक है, तरह तरह के केमिकल्स लगते हैं, एंजाइम्स लगते हैं, ठीक है, सबस्ट्रेट्स लगते हैं, जैसे कि C O two, H two यहाँ पे ये ब्रेकडाउन डाइजेशन करने के लिए जो हम फूड खाते हैं उसके लिए हमें तरह तरह के डाइजेस्टिव एंजाइम्स लगते हैं, एच सी एल लगता है। तो ऐसे सब्सटेंसेस, ठीक है, हमारे बॉडी में ऐसे सब्सटेंसेस जिनके फंक्शन, ठीक है, जिनके फंक्शन हमको मालूम है, ठीक है, लिविंग बॉडी में ऐसे केमिकल्स प्रेजेंट होते हैं जिनके फंक्शंस हमको मालूम है, ठीक है, कंफर्म मालूम है कि ये डाइजेशन करता है, ठीक है, अभी लाइगेज क्या करेगा, ये जो है वो पैचअप कराएगा, ठीक है, एंडोन्यूक्लियस क्या करेगा, ब्रेकिंग करेगा, ठीक है, लाइपेजेस क्या करेंगे, फैट्स का ब्रेकडाउन करेंगे, ठीक है, सुक्रेज क्या करेगा, सुक्रोज का ब्रेकडाउन करेगा। तो इनके फंक्शंस हमको ठीक तरह से मालूम है, कंफर्म मालूम है। तो ऐसे केमिकल जिनके फंक्शन हमको नोन है, वेल डिफाइंड है, तो उसको हम क्या कहते हैं, we called it as a primary metabolites, ठीक है, we called it as a primary metabolites, ठीक है, उसको हम क्या कहेंगे, प्राइमरी मेटाबोलाइट्स। और जिनके फंक्शन लिविंग बॉडी में लिविंग बॉडी में प्रेजेंट तो है वो सब्सटेंसेस, लेकिन उनके फंक्शन not define है या हमें मालूम नहीं कि उनका मेन फंक्शन क्या है, so that is a secondary metabolites, ठीक है, that is a secondary metabolites, ठीक है। तो यही हमारा आज का शुरुआत में टॉपिक है। लिविंग बॉडी में ऐसे केमिकल्स होते हैं जिनकी फंक्शंस हमको वेल डिफाइन है, हमें अच्छे तरीके से मालूम है, that is a primary metabolites. और लिविंग बॉडी में ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जिनका उस बॉडी में कोई वेल डिफाइंड फंक्शन है या नहीं हमको मालूम नहीं है, that is a secondary metabolites. अभी ये जो सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स है ये मोस्टली जो है वो प्लांट्स और फंगाई में प्रेजेंट रहते हैं, प्लांट्स एंड फंगाई, ठीक है। तो प्लांट्स और फंगाई में ऐसे बहुत से सब्सटेंस होते हैं जिनका प्लांट्स को और फंगाई को क्या यूजफुल है, उसका यूज क्या है हमको मालूम नहीं है, लेकिन उनका यूज जो है वो हमें होता है, हम जो है ये यूटिलाइज करते हैं। जैसे कि एंटीबायोटिक्स हुआ, ठीक है, जैसे कि अलग अलग तरह के ड्रग्स हुआ, तो उनका यूटिलाइजेशन हम कर लेते हैं। प्लांट्स को उसका यूज क्या है हमको ये मालूम नहीं है, लेकिन उसका यूटिलाइजेशन जो है हम कर लेते हैं, that is a secondary metabolites. और हमारे बॉडी में जिनका फंक्शन वेल नोन होता है that is a primary metabolites, ठीक है। तो एनसीईआरटी कॉर्नर में देखते हैं कि एनसीईआरटी क्या कहता है इनके बारे में, कि most exciting aspect of chemistry ये डील करता है, that is thousands of compound, ठीक है, छोटे बड़े जो है वो सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो पाए जाते हैं, that is a beauty of chemistry, ठीक है। तो अगर हम ऐसे मॉलिक्यूल्स की लिस्ट बनाना चालू कर दे तो ऐसे थाउजेंड्स ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है हमें मिल जाएंगे, इंक्लूडिंग अमाइनो एसिड, शुगर्स, ठीक है। तो इसीलिए जो है एक biomolecules को एक टर्म दी गई, that is metabolites, ठीक है, मेटाबोलाइट्स।
ठीक है। तो मेटाबोलाइट्स में क्या देखने को मिलता है कि इन एनिमल टिश्यू जिनके फंक्शंस हमको ठीक तरह से मालूम है, ठीक है, जिनके फंक्शंस हमको ठीक तरह से मालूम है, जो मेटाबॉलिक रिएक्शन में यूटिलाइज होते हैं, ठीक है, उनको हम क्या कहते हैं, we called it as a primary metabolites, ठीक है। एनिमल टिश्यूज की अगर बात करें, लेकिन हम ऐसे सब्सटेंसेस देखते हैं किसमें, प्लांट्स और एनिमल्स में, plants, fungal elements, microbial cells में, जिनके फंक्शंस हमको मालूम नहीं होते हैं, ठीक है। इनके अलावा उसमें काफी सारे सब्सटेंस होते हैं जिनके फंक्शन हमको मालूम नहीं है, लेकिन वो हमारे लिए काफी यूजफुल होते हैं। वो प्लांट्स और फंगाई और माइक्रोबियल के लिए क्या यूजफुल है हमको मालूम नहीं, लेकिन हमारे लिए काफी यूजफुल होते हैं। That is, उसको हम क्या कहते हैं, सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स। उसमें क्या आ जाएंगे, alkaloids, flavonoids, rubber, essential oil, antibiotics, ठीक है, ये सारे सब्सटेंसेस जो है उसमें आ जाएंगे, ठीक है, colour pigment, scents, so that is the secondary metabolites, ठीक है। तो यहाँ पे कौन कौन से सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स है, इसके ऊपर डायरेक्ट एम सी क्यू आते हैं NEET में डायरेक्ट। इस ये जो टेबल है ये काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। यहां पे देखो एनसीईआरटी भी कह रहा है प्राइमरी मेटाबोलाइट्स जिनमें आइडेंटिफाइबल फंक्शंस होते हैं, ठीक है, जो नॉर्मल फिजियोलॉजिक प्रोसेस में अपना रोल प्ले करता है, that is the primary metabolites, ठीक है। एंड ठीक है, जिनका रोल हमें एट this moment मालूम नहीं है, ठीक है, जिनका फंक्शन क्या है हमको मालूम नहीं है, that is the secondary metabolites. लेकिन ये सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स हम यूजफुल कर लेते हैं, हम जो है इनका यूज कर लेते हैं इन ह्यूमन वेलफेयर, जैसे कि rubber, drugs, spices, scents and pigments, ठीक है। और कुछ कुछ का तो इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस भी होता है, जो नेचर को जो है वो रिस्टोर करने में हेल्प करता है। तो इसी की तरह से यहाँ पे दिया गया है, देखो यहाँ पे अल्कलॉइड्स का एग्जांपल दिया गया है, that is morphine and codeine, ठीक है। मॉर्फिन और कोडीन जो है वो पेन रिलीफ का काम करते हैं, ठीक है, तुमको जो है वो अंडर क्या कहते हैं उसे, एनेस्थीसिया रखने का काम करते हैं, ठीक है। साथ ही में यहाँ पे पिगमेंट्स देखो, कैरोटेनॉइड्स, एंथोसियानिन्स, ठीक है, इनका जो है हम कलर कोडिंग की तरह यूज करते हैं, डाई की तरह यूज करते हैं, ठीक है। टर्पिनॉइड्स का यहाँ पे देखो मोनोटर्पिन्स और डाइटर्पिन्स, ये टर्पिनॉइड्स में टर्पिन टर्पिन्स आ जाएगा तो आप इजीली आइडेंटिफाई कर लोगे। इसेंशियल ऑयल देखो, लेमन ग्रास ऑयल जो भी काफी कामों में यूज होता है, सिंपल सी बात है। टॉक्सिन्स, ठीक है, इसके ऊपर काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया है, that is abrin and ricin, ठीक है। एब्रिन एंड रिसिन जो है वो टॉक्सिन्स होते हैं, वो काफी यूजफुल होते हैं, सिंपल सी बात है, ठीक है। यूजफुल मतलब जो है वो टॉक्सिक होते हैं हमारे लिए, या फिर हम उसको जो है वो इंसेक्टिसाइड की तरह या फिर पेस्टिसाइड की तरह यूज कर सकते हैं to kill the pest. Then lecithin, lectins, ये इसके ऊपर तो काफी बार क्वेश्चन आ चुका है लेक्टिन्स के ऊपर, ठीक है। किसी एक स्टूडेंट ने मुझे मॉक टेस्ट में का मॉक टेस्ट का रिजल्ट भेजा था, तो उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था लेक्टिन्स। लेक्टिन्स का एग्जांपल क्या है यहाँ पे, कॉन्कैवलिन ए, ठीक है, कॉन्कैवलिन ए, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले करता है, ठीक है।
उसके बाद ड्रग्स आते हैं, that is vinblastine and curcumin. ये एंटी कैंसर ड्रग्स है गाइस, ठीक है, एंटी कैंसर ड्रग्स है, इनका जो है वो एंटी कैंसर ड्रग्स की तरह पे जो है यूज होता है, सिंपल सी बात है। एंड यहाँ पे तरह तरह के हमको पॉलीमेरिक सब्सटेंसेस भी देखने को मिलेंगे, रबर, गम, सेलुलोज, जिनका हम डेली यूज करते हैं, ठीक है, डेली बहुत सी चीजों में जो है हम उसका यूटिलाइजेशन करते हैं। तो हमने क्या देखा, जो मेटाबोलाइट्स हमारे प्राइमरी ग्रोथ और सेलुलर फंक्शन के लिए लगते हैं that is the primary metabolites, ठीक है, और जो हमको नहीं लगते हैं प्राइमरी मेटाबॉलिज्म में that is the secondary metabolites. और इसके यहाँ पे ये ब्यूटीफुल एग्जाम है, ये चार्ट याद कर लेना, ठीक है, इसके ऊपर डायरेक्ट एम सी क्यू आते हैं। समझ गया पूरा प्राइमरी और सेकेंडरी मेटाबॉलिज्म समझ गया? पसंद आया तो लाइक कर देगा। बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से मैंने समझाया। ये चार्ट देखो, चार्ट ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको जो है वो एक बार रिवाइज कर लेना दो तीन बार, इसके ऊपर एम सी क्यू आते हैं। प्राइमरी मेटाबोलाइट्स मतलब जो मेटाबॉलिज्म में काम होता है, जिनके फंक्शन हमको मालूम होते हैं, जो नॉर्मल रेगुलर एक्टिविटीज मेंटेन करने में हेल्प करता है, that is a primary metabolites. जिनके फंक्शन उस लिविंग बॉडी में हमको मालूम नहीं होते हैं, that is a secondary metabolites, ठीक है, जैसे कि वो मोस्टली प्लांट्स और फंगाई में पाए जाते हैं, और उसके एग्जांपल यहाँ पे pigments, alkaloids, terpenoids, essential oils, toxins, lectins, drugs और पॉलीमेरिक सब्सटेंसेस के तौर पे यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। Now let's let's move towards the monomers of biomolecules, ठीक है। मोनोमर्स पसंद आया तो लाइक कर देने का सीधा, ठीक है। पूरा primary metabolism, secondary metabolism, metabolism कह रहा हूं, प्राइमरी मेटाबोलाइट, सेकेंडरी मेटाबोलाइट समझाया तो जो है लाइक कर देना। अभी हम चलते हैं बायो मैक्रोमोलिक्यूल्स की तरफ, ठीक है। सो मैक्रोमोलिक्यूल्स में क्या क्या आएगा? न्यूक्लिक एसिड्स, कार्बोहाइड्रेट्स, लिपिड्स और प्रोटीन। लिपिड्स तो हमने कल ही डिटेल में सीख लिया है गाइस, ठीक है। Lipid is exception to the macromolecules, हमने ये कल ही देखा है, ठीक है। इसका मॉलिक्यूलर वेट जो होता है वो लेस देन थाउजेंड डाल्टन होता है, फिर भी इसे मैक्रोमोलिक्यूल में ऐड किया गया, depend upon its solubility properties, ठीक है। ये इनसोल्युबल होता है, इसीलिए जो है इसको जो है वो मोस्टली जो है वो मैक्रोमोलिक्यूल के साथ रखा गया था। आज हम मोस्टली फोकस करेंगे on proteins, carbohydrates and nucleic acids के ऊपर, ठीक है। सो, यहाँ पे प्रोटीन आप देखोगे it's a polymer, और ये पॉलीमर किससे बना होता है? हमने जो स्ट्रक्चर कल देखा that is amino acids, ठीक है। अमाइनो एसिड जो है बहुत सारे अमाइनो एसिड एक दूसरे से जुड़ जाते हैं पेप्टाइड बॉन्ड के जरिए, एंड यहाँ पे प्रोटीन का स्ट्रक्चर जो है बन जाता है। Nucleic acid is also polymer, और ये कैसे बनता है? ये न्यूक्लियोटाइड्स के सीक्वेंस से बनता है। न्यूक्लियोटाइड्स मतलब क्या? बेस, शुगर, फॉस्फेट का एक कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है, उसकी चेन से बनता है। फिर कार्बोहाइड्रेट्स, कल हमने देखा ग्लूकोज और फ्रुक्टोज, ठीक है, मोनोमर्स होते हैं, मोनोसैकेराइड्स होते हैं जो एक दूसरे के साथ ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज फॉर्म करते हैं, that is a carbohydrate. Lipid इस चीज में भी जो है वो एक्सेप्शन आता है, lipid is not a polymer, lipid ये पॉलीमर नहीं है, that is very important M C Q, lipid ये पॉलीमर नहीं है, ठीक है। तो ये जो है वो ग्लिसरॉल और फैटी एसिड के स्ट्रक्चर से बना होता है, उसके हिसाब से हम उसको जो है वो आ, नाम देते हैं, ठीक है, मोनोग्लिसराइड्स, ठीक है, diglycerides, triglycerides, depend upon the कितने ईस्टर ग्रुप्स उसको अटैच होते हैं, कितने एलिफैटिक चेन उसको अटैच होते हैं, ठीक है, ग्लिसरॉल के मॉलिक्यूल को। तो ये था एक best. Let's move towards the bio macromolecules, जो एनसीईआरटी कॉर्नर की तरफ जाते हैं। एनसीईआरटी क्या कहता है? सो, देखो ये हमने कल ही देखा, ठीक है। माइक्रोमोलिक्यूल्स मतलब क्या, जिनका वेट जो है वो अठारह टू आठ सौ डाल्टन के आता है, ये हमने कल ही देखा था, ठीक है। और जो soluble acid soluble acid soluble pool में जो आ जाते हैं that is the micromolecules, ठीक है। लेकिन जो एसिड इनसोल्यूबल होते हैं, ठीक है, जो एसिड इनसोल्यूबल फ्रैक्शन में आते हैं उनको जो है हम क्या कहते हैं, मैक्रोमोलिक्यूल, जिसमें क्या आ जाएंगे, proteins, nucleic acid, polysaccharides and lipids, ठीक है। With the exception of lipids, बाकी सबको जो है वो क्या है, एक्सेप्शन ऑफ लिपिड्स, बाकी सब में जो है वो हायर मॉलिक्यूलर वेट रहता है, ठीक है। रेट रेंज कौन सी रहती है वहां पे, टेन थाउजेंड की डेल्टा, टेन थाउजेंड डेल्टन्स की रेंज में जो है वो हमको मिलने को मिलता है उनका मॉलिक्यूलर वेट, ठीक है। तो इसीलिए जो है यहाँ पे हमको जो है वो दो टाइप में जो है वो सब्सटेंसेस को, biomolecules को हमने जो है वो क्लासीफाई किया, जिनका वेट कम है उनको माइक्रो, जिनका वेट ज्यादा है उनको मैक्रोमोलिक्यूल्स, ठीक है। सो, यहां पे देखोगे तो molecules in the insoluble fraction with the exception of lipids, ठीक है। यहां पे जो है वो लिपिड का एक्सेप्शन है, जैसे कि मैंने बोला था, क्योंकि लिपिड्स का मॉलिक्यूलर वेट जो है वो लेस देन आठ सौ डाल्टन है, लेकिन वो एसिड इनसोल्यूबल फ्रैक्शन में आता है, क्योंकि वो एसिड में डिसॉल्व नहीं हुआ था, वो रेटेंटेट में ही रह गया था। कल हमने एक्सपेरिमेंट में देखा था रेटेंटेट, ठीक है, जब हमने फिल्टर किया तो वो रेटेंटेट में ही रह गया था, तो that's why यहाँ जो है लिपिड्स को हमने जो है इसमें ऐड किया था, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है। और ये कहाँ पे प्रेजेंट होता है, सेल मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होता है मोस्टली। तो यही जो जब हम सेल मेम्ब्रेन के स्ट्रक्चर को ग्राइंड करते हैं तो वो ब्रोकन हो जाती है इनटू the pieces, और वहां पे जो है हमें नॉन वाटर सोल्यूबल जो है वो सब्सटेंसेस मिलते हैं, that is lipids, ठीक है। और वो along the acid insoluble fraction में भी आते हैं, इसलिए उसको हम क्या कहते हैं, मैक्रोमोलिकुलर फ्रैक्शन, ठीक है। So lipids are not strictly the macromolecule, मतलब कंप्लीटली हम उसे मैक्रोमोलिक्यूल नहीं कह सकते, उसमें एसिड इंसोल्युबिलिटी है इसलिए उसको हम मैक्रोमोलिक्यूल कहते हैं, लेकिन उसका वेट जो है वो लेस देन थाउजेंड डाल्टन है, इसलिए हम उसको माइक्रोमोलिक्यूल्स भी कह सकते हैं। लेकिन उसकी ये प्रॉपर्टीज को जो है वो प्रायोरिटी दी गई है एसिड इंसोल्युबिलिटी को, इसलिए उसको मैक्रोमोलिक्यूल में जो है वो रखा गया था। और ये हमने कल ही देखा कि एसिड सोल्यूबल फ्रैक्शन जो होता है वो क्या करता है, साइटोप्लाज्मिक कंपोजिशन बताता है, ठीक है। लेकिन मैक्रोमोलिक्यूल्स में क्या आते हैं, साइटोप्लाज्म के कंपोनेंट तो होते ही है, साथ में बाकी कंपोनेंट्स भी आ जाते हैं। तो इसलिए एसिड इंसोल्यूबल फ्रैक्शन क्या दिखाता है, ऑर्गेनेल का भी कंपोजिशन दिखाता है और साइटोप्लाज्म का भी जो है वो कंपोजिशन दिखाने का काम करता है, ठीक है। तो दोनों वो पूरा लिविंग टिश्यू और ऑर्गेनिज्म जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं मैक्रोमोलिक्यूल्स, ठीक है। तो यहाँ पे जो है वो लिक्विड लिपिड, यहाँ पे जो है एवरेज कंपोजिशन ऑफ सेल जो है बताया गया है। इसकी एक बहुत ही ब्यूटीफुल ट्रिक है इसका कंपोजिशन जो है याद में रखने की, वो आता है that is वै प्रो, ठीक है, वैप्रो वैप्रोन कैली, ठीक है, वैप्रोन कैली भी कह सकते हो या वैप्रोन कैली भी कह सकते हो, ठीक है। इसमें कंपोजिशन के हिसाब से दिया गया है। देखो वाटर का कंपोजिशन सबसे ज्यादा लिविंग सेल में seventy to ninety percent, so water सबसे पहले आएगा। उसके बाद देखो प्रोटीन का कंपोनेंट सबसे ज्यादा, ठीक है, सो वो किस में आएगा, टेन टू फिफ्टीन परसेंट में आएगा, ठीक है। उसके बाद देखो प्रोटीन आ रहा है वैप्रो, ठीक है, वैप्रोन कैली। उसके बाद क्या आ रहा है, एन, एन मतलब क्या आएगा, न्यूक्लिक एसिड, देखो फाइव टू सेवन परसेंटेज, ठीक है, ये कितना आ रहा है, टेन टू फिफ्टीन परसेंटेज। फिर उसके बाद क्या आता है, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट का देखो थ्री परसेंट, ठीक है। और फिर उसके बाद लिपिड आता है, लिपिड कितना आ रहा है, टू परसेंट। और उसके बाद आयंस आते हैं, that is a one percent, ठीक है। सो वैप्रोन कॉली याद में रखोगे तो आपको जो है, अगर आपको असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाने का अगर क्वेश्चन आता है इसके ऊपर, तो आप इजीली जो है वो सॉल्व कर सकते हो, इजीली आपको जो है पता चल जाएगा, ठीक है, वैप्रोन कॉली। तो ये ध्यान में रखना, ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। So let's move towards now proteins. Protein की तरफ चलते हैं हम, बहुत ही इंटरेस्टिंग वे से हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। So let's move towards the protein, ठीक है। So what are the proteins? Proteins are the polypeptides, ठीक है। क्या है प्रोटीन्स? पॉलीपेप्टाइड्स है, ठीक है। इसमें क्या होता है, अमाइनो एसिड जो है वो एक दूसरे के साथ ज्वाइन हो जाते हैं और वो पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्म कर पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्म कर लेते हैं। ऐसे बहुत सारे पेप्टाइड बॉन्ड जो है वो आ जाते हैं, ठीक है, और वो क्या बना लेते हैं, पॉलीपेप्टाइड बना लेते हैं, ठीक है। So this is a linear chain of amino acids linked by peptide bonds, ठीक है। तो यहाँ पे क्या क्या आ जाएंगे, बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रोटीन जो है यहाँ पे दिए गए हैं, that is collagen, जो इंटरसेलुलर ग्राउंड सब्सटेंस की तरह काम करता है, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। साथ ही में ट्रिप्सिन क्या है, एंजाइम है, ये भी एक प्रोटीन है। इंसुलिन is a hormone, लेकिन वो भी एक प्रोटीन है। एंटीबॉडीज are also proteins, ठीक है, जो इन्फेक्शियस एजेंट से फाइट करने का काम करती है। रिसेप्टर्स, ठीक है, हार्मोन के मैकेनिज्म में जो है वो रिसेप्टर आता है, स्मेल, टेस्ट, इसका भी जो है वो रिसेप्टर के जरिए हमें पता चल जाता है। तो ये रिसेप्टर जो होते हैं वो सेंसरी रिसेप्शन के लिए, वो भी जो है वो प्रोटीन के ही बने हुए होते हैं। एंड ग्लूट फोर, इसके ऊपर काफी बार एम सी क्यू आ चुका है, ठीक है। तो ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर इसे कहते हैं, ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर। और ये ग्लूट फोर जो है वो क्या करता है, ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट करता है इनटू the sales. तो ये GLUT one, GLUT two, GLUT three, GLUT four अलग अलग टाइप के होते हैं, डिपेंड अपॉन वो कहां पे ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं ग्लूकोज का, ठीक है। तो यहाँ पे इनटू the cell जब पूछा जाएगा आपको, एनसीईआरटी में एक ही ग्लूट फोर दिया गया है, इनटू the cell पूछा जाएगा तो उसका आंसर ग्लूट फोर जो है वो आपका आ जाएगा। और हमने ये कल ही देखा था कि there are twenty twenty types of amino acids पाए जाते हैं, ठीक है। मोस्टली कोई भी पॉलीमर की चेन बनती है गाइस, ठीक है, ठीक है, कोई भी पॉलीमर की चेन बनती है तो वो सिमिलर टाइप ऑफ मॉलिक्यूल्स के बनती है, ठीक है, सिमिलर टाइप। लेकिन प्रोटीन ऐसा एक स्ट्रक्चर है, ठीक है, जिसमें अलग अलग ट्वेंटी टाइप्स जो है वो अमीनो एसिड एक दूसरे के साथ कंबाइन होंगे, ठीक है, और वो एक बॉन्ड बनाएंगे, ठीक है, एक ऐसी चेन बनाएंगे पेप्टाइड के साथ। तो इसीलिए इसको प्रोटीन को हम क्या कहते हैं, हेटेरोपॉलीमर। ये काफी इंपॉर्टेंट एम सी क्यू है, it's a heteropolymer of amino acid, ठीक है। क्या है ये? Heteropolymer of amino acids. ये ध्यान में रखना है, it's very important M C Q, क्योंकि इसमें twenty types of amino acid जो है वो पाए जाते हैं, ठीक है। एन सी ई आर टी भी यही कहता है कि it is not a homopolymer, it is a heteropolymer, ठीक है। ये क्या है? हेटेरोपॉलीमर है, ठीक है। So it is not a, it is a heteropolymer. और होमोपॉलीमर देखा जाए तो उसमें एक ही मोनोमर प्रेजेंट होता है, लेकिन अमीनो एसिड जो अलग अलग टाइप के होते हैं, इसलिए जो है वो अलग अलग टाइप के हमको देखने को मिलते हैं, ठीक है। सो अमीनो एसिड जो है वो तरह तरह के होते हैं, जो हमारे बॉडी में जो हमारे बॉडी में प्रेजेंट नहीं होते और लेकिन हमारे फंक्शंस, ठीक है, जो बॉडी के फंक्शन होते हैं उसके लिए जरूरी होती है, तो हमको वो डाइट से लेना पड़ता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, इसेंशियल अमीनो एसिड्स, ठीक है। We called it as essential amino acids. जो हम डाइटरी प्रोटीन से लेते हैं that is a source of essential amino acids, ठीक है। और जो हमारे बॉडी में ऑलरेडी प्रेजेंट होते हैं, जो हमें डाइट से लेने की जरूरत नहीं होती, that is a non essential amino acids, ठीक है। तो प्रोटीन जो है वो काफी तरह तरह के फंक्शंस हमारे बॉडी में करते हैं, यहाँ पे ये चार्ट में वही बताया गया है, ठीक है, और उसी के हिसाब से जो है यहाँ पे बताया गया है। तो let's study about the proteins, ठीक है। प्रोटीन्स के बारे में थोड़ा सा जो है वो स्ट्रक्चर हम जान लेते हैं कि प्रोटीन्स कैसे फॉर्म होते हैं, प्रोटीन का बॉन्ड कैसे होता है। तो प्रोटीन का बॉन्ड देखो यहाँ पे बहुत ही ब्यूटीफुली तरीके से बताया गया है, ठीक है। सो ये एक अमाइनो एसिड है गाइस, ठीक है, ये देखो ये अमाइनो एसिड है, ये एक अमाइनो एसिड है। तो अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर हमको मालूम है कैसे होता है, सिंपल सी बात है। यहाँ पे एन एच टू, यहाँ पे क्या होता है, आर ग्रुप होता है, ठीक है, और यहाँ पे जो है C double bond O H होता है। सिमिलरली यहाँ पे अनदर एक मॉलिक्यूल होगा जिसमें सेम स्ट्रक्चर हमको पाया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ का देखो अभी यहाँ का कार्बोक्सिलिक ग्रुप में यहाँ पे क्या होता है, एच टू ओ माइनस हो जाता है, एच टू ओ निकल जाता है, ठीक है, इन दोनों मॉलिक्यूल के जरिए। और यहाँ का एन एच टू ग्रुप जो है अमाइनो ग्रुप, ये कंबाइन हो जाता है इसके कार्बोक्सिलिक ग्रुप के साथ, और यहाँ पे एच टू ओ जो है वो बाहर निकल जाता है, ठीक है, एच टू ओ जो है वो बाहर निकल जाता है and that forms a peptide chain, ठीक है। यहाँ पे कौन सी चेन बनती है, that is a peptide chain, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है आपको, ये काफी इंपॉर्टेंट है। जस्ट टू मिनट्स, ये निकल गया, ठीक है, ये ध्यान में रखना है।
<clears throat> ओके, सो यहाँ पे कौन सा डिहाइड्रेशन रिएक्शन होता है, ठीक है, डिहाइड्रेशन रिएक्शन होता है, तो ये ध्यान में रखना। सो बायोमोलिक्यूल्स, माइक्रोमोलिक्यूल्स का weight greater than ten thousand dalton, ठीक है, और इसमें proteins, polysaccharides and nucleic acid आते हैं। तो प्रोटीन्स में हमने क्या देखा था, they are made up of amino acid chains, ठीक है, twenty types of amino acid जो है हमें अलग अलग मिलते हैं and they form a peptide bond, ठीक है, between the amino and carboxylic group, ठीक है। तो यहां पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये जो बॉन्ड होता है ना अमाइनो एंड कार्बोक्सिलिक ग्रुप के बीच में, that is a peptide bond, it is a heteropolymer, ठीक है, हेटेरोपॉलीमर, ठीक है। तो form between carboxylic and amino acid, amino group के जरिए जो है बॉन्ड बन जाता है, ठीक है, एलिमिनेशन ऑफ वाटर मॉइटी, ठीक है, यही यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे देखो ये चार्ट, अभी ये जूम करता हूं मैं जरा सा, क्लासिफिकेशन ऑफ प्रोटीन जो है यहाँ पे बताया गया है। So on the basis of structure आप देखोगे तो यहाँ पे प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शियरी देखेगा, ठीक है, and quaternary depend upon structure, जो हम अभी देखने वाले हैं थोड़ी देर में, ठीक है। On the basis of function देखोगे तो उसको एंजाइम स्ट्रक्चरल सपोर्ट के लिए जो बनते हैं that is protein, और जो स्टोरेज के लिए बनते हैं that is a protein. So यहाँ पे अल्ब्यूमिन, ग्लूकोगिन आ जाएगा, hairs and nails structural protein बनते हैं, ठीक है, जो एंजाइम बनाते हैं पेप्सिन जैसे, that is enzymatic protein, ठीक है। So primary, secondary, tertiary, quaternary ये हम देखने वाले कैसे स्ट्रक्चर फॉर्म होता है, ठीक है। इसमें हीमोग्लोबिन और इंसुलिन भी आ जाएगा, सिंपल सी बात है क्वाटरनरी स्ट्रक्चर में। सेकेंडरी स्ट्रक्चर में तीन टाइप पाए जाते हैं, that is alpha helix जिसमें मायोसिन केराटिन आ जाएगा, बीटा प्लेटेड शीट में सिल्क फाइब्रिन आ जाएगा और कोलेजन हेलिक्स में collagen fibres. On the basis of constitution, ठीक है, ये तीन टाइप के हमको जो है वो देखने को मिलते हैं, that is simple, conjugated and derived. Simple में जिसमें सिर्फ प्रोटीन ही होगा, जिसमें सिर्फ प्रोटीन के मॉलिक्यूल होंगे, जिसमें सिर्फ पेप्टाइड बॉन्ड होंगे, जिसमें सिंपल आ जाएगा। तो यहां पे आप देख सकते हैं फाइब्रस एंड ग्लोबुलर, ठीक है, फाइब्रस में आ जाएंगे मायोसिन केराटिन एंड ग्लोबुलर में एल्ब्यूमिन हिस्टोन। अभी कॉन्जुगेटेड में क्या, proteins along with certain other biomolecules, ठीक है, along with certain other biomolecules, जिसमें क्या आ जाएंगे न्यूक्लियोप्रोटीन्स, जिसमें प्रोटीन के साथ जो है वो uh, जो है न्यूक्लिक एसिड जो है वो अटैच हो जाते हैं, जिसमें हिस्टोन्स और प्रोटामाइंस आ जाएगा। म्यूकस, म्यूकोप्रोटीन में जो है वो म्यूकस लेयर आ जाएगा वहां पे, ठीक है, म्यूकोजल लेयर जो है फॉर्म हो जाएंगे, ठीक है, तो ऑस्मो म्यूकोप्रोटीन्स आ जाएगा। ग्लाइकोप्रोटीन्स में ग्लोबुलिन्स अटैच हो जाएंगे प्लाज्मा के साथ, यहाँ पे ग्लाइकोस, ठीक है, glucose sugar protein carbohydrate attach हो जाएंगे, तो ग्लोबुलिन जो है वो ग्लाइकोप्रोटीन है।
क्रोमोप्रोटीन में अलग अलग क्रोमेटिड जो है वो अटैच हो जाएंगे, तो इसमें हीमोग्लोबिन या फिर हीमोसियानिन आ जाएगा, ठीक है। इसमें आयन भी है, फेरस आयन जो है हीमोग्लोबिन में होता है, तो वहां पे क्रोमा प्रोटीन जो है वो एक्ट करते हैं। मेटालोप्रोटीन्स में ट्रांसफेरिन आ जाएगा, सिरिलोप्लाज्मिन आ जाएगा, ठीक है। और लिपोप्रोटीन्स में lipids along with proteins, that is a lipoproteins, ठीक है। फ्लेवोप्रोटीन्स में एंजाइम्स आ जाएंगे एंड फॉस्फोप्रोटीन्स में casein of the milk and vitelline, egg yolk जो होता है ना, vitelline of the egg, that is a phosphoproteins. So ये एक classification extra point about the जो है वो आप ध्यान में रख सकते हैं अबाउट the proteins, ठीक है। सो स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन के बारे में हम अगर बात करते हैं तो हमको मालूम है it's a chain of, ठीक है, it's a chain of polypeptides, ठीक है, ये ध्यान में रखना ही है आपको, ठीक है। इसमें अभी देखो रीअरेंजमेंट ऑफ प्रोटीन्स होती है, ठीक है। कितने पेप्टाइड बॉन्ड प्रेजेंट है, अगर इसमें एक ही पेप्टाइड बॉन्ड प्रेजेंट है तो इसको हम मोनोपेप्टाइड कहेंगे, ठीक है। इसमें दो पेप्टाइड बॉन्ड प्रेजेंट है तो डाइपेप्टाइड, तीन प्रेजेंट है ट्राइपेप्टाइड, और बहुत सारे प्रेजेंट है तो इसको हम पॉलीपेप्टाइड कहेंगे। इसमें से सिंपलेस्ट प्रोटीन आपको बताऊं, ठीक है, one of the simplest protein अगर मैं आपको बताऊं that is the insulin. This is a very important M C Q point. Simplest protein का अगर आपको एग्जांपल पूछा जाता है तो that is a insulin. Insulin is one of the simplest protein, ठीक है, सिंपलेस्ट प्रोटीन ध्यान में रखना है, insulin is one of the simplest protein, ठीक है, बहुत ही सिंपल प्रोटीन होता है, ठीक है। So according to the Sanger, insulin consist of fifty-one amino acids, ठीक है, इक्यावन, सिर्फ इक्यावन अमाइनो एसिड्स होते हैं उसमें, इसलिए उसको सिंपलेस्ट प्रोटीन जो है कहा गया है। और ये जो प्रोटीन है, ठीक है, इसमें चार तरह के स्ट्रक्चर जो है हमको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, चार तरह के स्ट्रक्चर जो है हमको देखने को मिल सकते हैं, जिसमें प्राइमरी स्ट्रक्चर आएगा, ठीक है। प्राइमरी स्ट्रक्चर में क्या होगा, सिर्फ लीनियर स्ट्रक्चर होगा, जिसमें क्या होगा, सिर्फ C O N H bond होंगे, C O N H bond, C O N H bond, ठीक है, C O N H bond, C O N H bond, एक लीनियर स्ट्रक्चर होगा, ठीक है, जिसमें सिर्फ सीक्वेंस ऑफ अमाइनो एसिड्स होगा, ठीक है। अभी यहां पे देखो, जब प्रोटीन फॉर्म होता है, ठीक है, तो प्रोटीन यहां का जो है वो कार्बन जो होगा उसमें कौन सा यहाँ पे ग्रुप अटैच होगा, एन एच ग्रुप अटैच होगा, ठीक है। अब इससे शुरुआत हुई है, ये जो है वो ओ एच से यहाँ पे जो है वो सी ओ एस ग्रुप से फॉर्म हुआ होगा, ठीक है, ये किसी सी ओ से फॉर्म होगा, फिर यहाँ पे दूसरा प्रोटीन मॉलिक्यूल, फिर आगे ये एन एच से बॉन्ड होगा, फिर से सी ओ से बॉन्ड होगा, और लास्ट में यहाँ पे फिर से सी ओ आ जाएगा। तो जहां से शुरुआत होती है ना, ये जो अमाइनो ग्रुप है ये फ्री रहता है, ठीक है, ये जो अमाइनो ग्रुप है ये क्या रहता है, फ्री रहता है। इसीलिए जिससे स्टार्ट होती है प्रोटीन चेन की, जिसको हम एन टर्मिनल कहते हैं, जहां पे अमाइनो ग्रुप फ्री रहता है, ठीक है, और लास्ट टर्मिनल जो है वहां पे कार्बोक्सिलिक ग्रुप फ्री रहता है, इसलिए हम उसको क्या कहते हैं, सी टर्मिनल कहते हैं, ठीक है। Then उसके बाद ये जो लीनियर चेन है, ठीक है, ये देखो यहाँ पे ये जो है प्राइमरी स्ट्रक्चर बताया गया है। अब ये जो चेन है इसका जो है ये क्या हो जाती है, ये जो है एक तो दो फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। ये क्या करेगी, एक तो ये प्लेट स्ट्रक्चर फॉर्म करेगी, सिंपल सी बात है, ठीक है, ये प्लेट स्ट्रक्चर फॉर्म करेगी, ठीक है, ऐसा, ठीक है। ये जो ये तो हेलिकल स्ट्रक्चर हुआ, या फिर ये जो है वो ऐसा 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 हेलिकल स्ट्रक्चर या प्लेट शेप स्ट्रक्चर फॉर्म करेंगी। सो ये जो स्ट्रक्चर है ये अल्फा हेलिक्स, ये राइट हैंडेड कॉइल होता है मोस्टली, ये इंपॉर्टेंट एम सी क्यू पॉइंट है, ठीक है। डी एन ए भी राइट हैंडेड साइड में मिलता है, ये भी राइट हैंडेड साइड में कॉइलिंग कॉइलिंग होती है इसकी, ठीक है। सो इसको हम अल्फा हेलिक्स स्ट्रक्चर कहते हैं, और जिसमें प्लेट फॉर्मेशन होता है उसमें हम बीटा प्लेटेड स्ट्रक्चर कहते हैं, ठीक है, जिसमें टू और मोर पेप्टाइड होते हैं जो इंटरकनेक्टेड होते हैं by hydrogen bonds, important M C Q point, ठीक है। बीटा प्लेटेड शीट्स में यहाँ पे एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन या हाइड्रोजन बॉन्ड जो है वो होते हैं, ठीक है। कोलेजिन में there are three strands of polypeptide coil होते हैं अराउंड, जो एक दूसरे से यहाँ पे थ्री कॉइल स्ट्रैंड जो है वो कॉइल होते हैं, तो इसलिए इसको जो है क्या कहते हैं हम, कोलेजिन, ये अलग होता है कोलेजिन हेलिक्स, ठीक है। ये भी सेकेंडरी स्ट्रक्चर में ही आएगा लेकिन, ठीक है, ये ध्यान में रखना। So fibrous protein of hair and nail जो है वो भी सेकेंडरी स्ट्रक्चर ही फॉर्म करते हैं। तो जहां पे जो है ये कॉइल हो गया, अभी मेरे पास वायर आपको दिखाऊं मैं या, ठीक है। अभी ये जो स्ट्रेट वायर है, ठीक है, it's a primary structure of protein. अगर ये मेरे हाथ के अराउंड अभी ये कॉइल हो रहा है, ठीक है, ये कॉइल हो रहा है, तो ये कॉइल होकर सेकेंडरी स्ट्रक्चर फॉर्म होगा, या फिर ये क्या करेगा, इसी प्लेट्स बना लेगा, ठीक है, इसी प्लेट बना लेगा, ठीक है। So this is a secondary structure of protein. अगर ये प्राइमरी स्ट्रक्चर, अभी ये क्या हो गया, इसने प्लेट नहीं बनाया, कुछ नहीं होगा, ये क्या हो गया, राउंड एंड राउंड ऐसा उसने एक स्ट्रक्चर बना लिया, ठीक है, थ्री डी स्ट्रक्चर बना लिया उसने। So that is a tertiary protein, ठीक है, टर्शरी प्रोटीन यहां पे देख सकते हो। फोल्डेड अपॉन होता है, woollen ball like structure form कर लेता है, that is a tertiary protein, ठीक है, जिसमें एग्जांपल आता है मायोसिन, ठीक है, जिसका एग्जांपल आता है मायोसिन। और अगर ये एक स्ट्रक्चर और एक यहाँ पे ये एक स्ट्रक्चर आ गया, ठीक है, so that is a quaternary structure. ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर अगर एक दूसरे के साथ आ जाएगा, मतलब अभी ये एक टर्शरी प्रोटीन है, ये एक टर्शरी प्रोटीन है, ठीक है, ये टर्शरी प्रोटीन एक दूसरे से जुड़ गए, या इसके ऊपर प्राइमरी स्ट्रक्चर जो है जुड़ गया किसी प्रोटीन का, या सेकेंडरी स्ट्रक्चर जुड़ गया, ठीक है, सो वो क्या कहलाते हैं, क्वाटरनरी स्ट्रक्चर, ठीक है। सो ये क्या होते हैं, यहाँ पे ये दो और मोर चेन का जो है वो मिक्सचर होते हैं क्वाटरनरी स्ट्रक्चर, जिसका एग्जांपल आ जाएगा हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन जो है वो क्या आता है, चार सब यूनिट से जुड़ जाता है, ठीक है, इसमें चार सब यूनिट्स होते हैं, two alpha and two beta sub units, ठीक है, जिसमें फोर पॉलीपेप्टाइड चेन मिलेंगे हमको, दो अल्फा और दो बीटा सब यूनिट्स में फोर पॉलीपेप्टाइड चेन जो है वो क्वाटरनरी स्ट्रक्चर में हमको दिखती है, ठीक है। तो यहाँ पे वही जो है वो सिंपल तरीके से बताया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, this is a primary structure, ये अल्फा हेलिक्स या बीटा प्लेटेड शीट में जो है कन्वर्ट हो जाता है सेकेंडरी स्ट्रक्चर। यहाँ पे कौन सी बॉन्डिंग होती है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, ठीक है।
ठीक है, देखो यहाँ पे प्राइमरी स्ट्रक्चर, फिर उसमें यहाँ पे क्या हो गया, ये सेकेंडरी स्ट्रक्चर बन गया। फिर इसमें अगर टर्शरी प्रोटीन में क्या होता है, यहाँ पे क्या हो जाता है, यहाँ पे सल्फाइड बॉन्ड आ जाते हैं गाइस, ठीक है, सल्फाइड बॉन्ड आ जाते हैं, ये टर्शरी प्रोटीन जो है फॉर्म कर लेता है, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है। मोस्ट ऑफ the enzyme के फंक्शन जो होते हैं वो due to the tertiary protein ही होते हैं, और ऐसी बहुत सारी चेन एक दूसरे के पास में आ जाए तो that is the quaternary structure, okay. तो यहाँ पे अभी आपको जो है वो अलग अलग फंक्शन के प्रोटीन के जो है वो यहाँ पे फंक्शन दिए गए हैं, ठीक है। सो फाइब्रस प्रोटीन जो इंसोल्युबल होते हैं वाटर, एक्टिन, मायोसिन, केराटिन, ये स्ट्रक्चरल सपोर्ट फॉर्म कर लेते हैं। ग्लोबुलर प्रोटीन जो है वो सोल्युबल होते हैं in water, albumin, insulin, hormones like A C T H and oxytocin, they are the globular proteins, ठीक है। क्लासिफिकेशन यहाँ पे दिया गया है। कंस्टिट्यूएंट्स के यहाँ पे सिंपल प्रोटीन्स जो सिर्फ अमाइनो एसिड से बनते हैं, globulin, histones and albumins. Conjugated मतलब जो अलग नॉन अमाइनो एसिड से ग्रुप से जो अटैच होते हैं, प्रोस्थेटिक ग्रुप जिसको हम कहते हैं, that is a conjugated protein. और डिराइव्ड प्रोटीन जो हाइड्रोलाइजेशन ऑफ एसिड से फॉर्म हुए हैं, ठीक है, या प्रोटीन को हाइड्रोलाइज किया जाता है बाय एसिड, अल्कलीज और एंजाइम्स, जिसको हम डिराइव्ड लिपिड्स कहते हैं, ठीक है। जो क्या होता है, डिग्रेडेशन प्रोडक्ट जो है वो फॉर्म होते हैं उसके हाइड्रोलिसिस के, एसिड के हाइड्रोलिसिस के कारण, जिसको हम डिराइव्ड प्रोटीन्स कहते हैं। Functions of protein, growth and tissue repair के लिए, ट्रांसपोर्ट के लिए, ठीक है, जैसे कि ग्लूट फोर आ जाएगा। इंटरसेलुलर मेम्ब्रेन भी जो फॉर्म करते हैं that is collagen, antibodies, receptors, और ये हमने ऑलरेडी ये हम जो है वो देख चुके हैं, ठीक है। तो यही this is about proteins जो एक काफी इंपॉर्टेंट biomolecules है, ठीक है। तो थोड़ा इसका एनसीईआरटी कॉर्नर यहाँ पे देखो, ब्यूटीफुल जीआईएफ है, this is a primary, यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड बन गए, यहाँ पे secondary alpha pleated and beta sheets, यहाँ पे देखो ये क्या हो गया, वुलन बॉल लाइक स्ट्रक्चर बन गया, that is a tertiary, और बहुत सारी more than one polypeptide sub unit जिसमें आ गया, that is a quaternary, ठीक है। तो यहाँ पे देखो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी में सल्फाइड बॉन्ड आ जाएंगे, ठीक है, और ये क्वाटरनरी में देखो पूरा एक एक और दो चेन जो है वो आराम से आ जाती है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है, this is very important. अभी let's move towards the carbohydrates, ठीक है, ठीक है, पॉलीसेकेराइड्स। अभी एसिड इंसोल्युबल जो पेलेट रेटेंटेट फॉर्म हुआ था, जिसमें हमको क्या देखने को मिला, जिसमें हमको जो है वो पॉलीसेकेराइड भी देखने को मिला, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, we call it as a carbohydrates, ठीक है। So it is another class of macromolecules जिसमें लॉन्ग चेन जो है वो मोस्टली पाई जाती है, शुगर्स की लॉन्ग चेन्स, ठीक है, मतलब एकदम कॉटन की थ्रेड की तरह जो होती है वो बनती है, और इसका जो बिल्डिंग ब्लॉक होता है वो मोनोसैकेराइड्स होता है। अभी यहाँ पे ये स्ट्रक्चर समझना काफी इंपॉर्टेंट है गाइस, इसके ऊपर काफी एमसीक्यूज आते हैं। अभी सेलुलोज is a polysaccharides, ठीक है, सेलुलोज एक पॉलीसेकेराइड है और किससे बना है, एक ही टाइप के अमाइनो एसिड से बना है, ठीक है, एक ही टाइप ऑफ मोनोसैकेराइड से बना है, that is glucose. Glucose के चेन से ये बना है स्ट्रक्चर, ठीक है। मोस्टली इसमें जो है वो बीटा डी ग्लूकोज स्ट्रक्चर से बनता है ये बीटा डी ग्लूकोज, ठीक है। तो इसीलिए सेलुलोज क्या है, very important M C Q point, cellulose is a homopolymer, ठीक है। इसको क्या कहेंगे हम, होमोपॉलीमर। कार्बोहाइड्रेट्स में प्रोटीन मिलाएंगे तो उसको हम ग्लाइकोप्रोटीन कहेंगे। Cyber legend don't spam, cyber legend don't spam, ठीक है, उसको हम ग्लाइकोप्रोटीन कहेंगे, ठीक है। सो स्टार्च वेरिएंट, अभी स्टार्च की अगर हम बात करें, ठीक है, स्टार्च जो है that is the store house of the energy of the plant tissues, ठीक है। यहां पे अनदर वेरिएंट जो है स्टार्च का मिलता है, it is also the homopolymer, ठीक है। और स्टार्च के जैसा ही अभी प्लांट में एनर्जी स्टोर करने के लिए या आप reserve food material starch act करता है, एनिमल में वही क्या करता है, ग्लाइकोजन एक्ट करता है। ये दोनों भी चेन है। हालांकि ग्लाइकोजन का स्ट्रक्चर जो है इसमें हमको ब्रांचिंग मिलती है, ठीक है। इसमें अल्फा वन कॉमा फोर जो है वो लिंकेज होता है, या आप देख सकते हो कि alpha one comma six branching भी उसमें हमको देखने को मिलती है। साथ ही में इंसुलिन आप देखोगे, so it's insulin is a polymer of fructose. ये काफी इंपॉर्टेंट एम सी क्यू है, काफी बार पूछा गया है कि insulin sorry inulin sorry insulin कह रहा हूं मैं, inulin is a polymer of fructose. Insulin अलग होता है, insulin is a protein, inulin is a polysaccharides. और पॉलीसेकेराइड किसका है, फ्रुक्टोज का पॉलीसेकेराइड है, ठीक है, ठीक है, फ्रुक्टोज का पॉलीसेकेराइड है, ठीक है। अभी इसमें आप देखोगे ग्लाइकोजन का स्ट्रक्चर आप लोगे गाइस, ठीक है, तो ग्लाइकोजन का स्ट्रक्चर जो है वो मोस्टली ऐसा अगर ग्लाइकोजन का स्ट्रक्चर है तो इसका राइट हैंड का साइड देखोगे तो इसका राइट हैंड का साइड जो होता है that is a reducing chain, ठीक है, रिड्यूसिंग एंड होता है, और जिसका लेफ्ट साइड का जो होता है that is a non reducing, ये ध्यान में रखना, ठीक है। इसके ऊपर एम सी क्यू आ सकते हैं। Left end is a non reducing, ठीक है, ये रिड्यूस नहीं करता है, जो रिड्यूस होता है that is a reducing end, जो राइट हैंड में होता है और लेफ्ट साइड में नॉन रिड्यूसिंग होता है, ठीक है। ये अभी मैं स्ट्रक्चर में बताऊंगा तुमको, ठीक है। इसमें ब्रांचेस भी देखने को मिलते हैं जो हम अभी देखेंगे, ठीक है। साथ ही में यहाँ पे स्टार्च के बारे में काफी एक इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर बनाया गया है। स्टार्च क्या करता है, ये हेलिकल स्ट्रक्चर बना लेता है ऐसे, ठीक है, ये खुद के ऊपर फोल्ड हो जाता है और ये क्या हो जाता है, इसमें जो है वो ऐसे गैप बन जाता है, ठीक है, इसमें जो है वो ऐसे पैसेज बन जाता है। और इसीलिए जब हम स्टार्च को, मतलब जब हम आलू में इंक डालते हैं, ठीक है, तो ये स्टार्च मॉलिक्यूल के अंदर वो इंक फंस जाता है। इसलिए हमें जब आलू में हम जब इंक डालते हैं तो उसका कलर जो है वो डार्क ब्लू हो जाता है या ब्लैक हो जाता है, ठीक है। तो स्टार्च जो है इसीलिए आई टू जो है वो ब्लू इन कलर हमको देखने को मिलता है।
ठीक है। एंड सेल्यूलोज यहां पे देखोगे तो it does not contain, cellulose में ऐसा कोई भी स्ट्रक्चर प्रेजेंट नहीं होता, सो that's why ये जो है वो आई टू को या आयोडीन को जो है वो झेल नहीं पाता है, ठीक है। आयोडीन से जो है वो सेल्यूलोज का स्ट्रक्चर स्टेन नहीं होता है, लेकिन स्टार्च का स्ट्रक्चर जो है वो स्टेन होता है। That is very important polysaccharide, ये काफी इंपॉर्टेंट एम सी क्यू है। एन टी ए के मॉक टेस्ट में ये काफी बार पूछा गया है कि स्टार्च को आई टू आयोडीन के कलर क्यों होता है, आयोडीन रिटेन क्यों करता है, ठीक है, क्योंकि इसमें हेलिकल स्ट्रक्चर होते हैं, हेलिकल स्ट्रक्चर स्टार्च बना लेता है, लेकिन सेल्यूलोज जैसे कोई भी हेलिकल स्ट्रक्चर फॉर्म नहीं करता, सो that's why उसमें आई टू जो है वो होल्ड नहीं कर पाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सेल्यूलोज का स्ट्रक्चर फॉर्म हो रहा है गाइस, देखो, ठीक है। इसमें कौन सा लिंकेज है, मैंने आपको बताया बीटा डी ग्लूकोज, ये एक बीटा डी ग्लूकोज है, बीटा डी ग्लूकोज है, और यहाँ पे लीनियर चेन बन रही है। किसकी लीनियर चेन बन रही है यहाँ पे? सेल्यूलोज की, ठीक है। ये एक बीटा डी ग्लूकोज है, यहाँ पे बीटा डी ग्लूकोज है, यहाँ पे देखो वाटर जो है वो एलिमिनेट हो रहा है, वाटर एलिमिनेट हो रहा है, और यहाँ पे कौन सा बॉन्ड बन रहा है, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बन रहा है, ठीक है, ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड बन रहा है, ठीक है, with the removal of water, dehydration of water. So उसको हम क्या कहेंगे, we called it as a, इसमें कौन सा लिंकेज होता है, बीटा डी ग्लूकोज लिंकेज, ठीक है। ये ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट एमसीक्यू पॉइंट सेलुलोज में एक्स्ट्रा जानकारी, बीटा डी ग्लूकोज, ठीक है। ये कार्बन एटम कौन से ज्वाइन होते हैं उसके ऊपर उसका जो है वो नाम दिया जाता है, ठीक है, ये ध्यान में रखना, सिंपल सी बात है। अभी अभी यहां पे देखो, ठीक है, सेल्यूलोज भी सेम स्ट्रक्चर फॉर्म कर रहा है, सेल्यूलोज भी देखो लीनियर मॉलिक्यूल है, ठीक है, इसमें भी यहां पे देखो ये लीनियर मॉलिक्यूल है, ठीक है, इसमें एक ही लिंकेज होमोपॉलीमर से, दोनों के दोनों होमोपॉलीमर है, होमो होमो ग्लाइकोजन भी होमोपॉलीमर है, लेकिन इसमें दो बॉन्ड जो है वो पाए जाते हैं। यहां पे देखो ये ये जो बॉन्ड यहां पे फॉर्म हो रहा है ना गाइस, लीनियर स्ट्रक्चर, इसमें कौन सा है, अल्फा वन कॉमा फोर, मतलब इसका वन फर्स्ट कार्बन और इसका फोर कार्बन जो है एक दूसरे के साथ ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बना रहे हैं, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, alpha one comma four linear structure में, ठीक है। लेकिन यहां पे आप बॉन्डिंग देखोगे ना, ये जो कि यहां पे ब्रांचिंग फॉर्म हो रही है गाइस, ठीक है, और ये ब्रांचिंग किससे फॉर्म हो रही है, ठीक है, यहां का इसका फर्स्ट कार्बन है, ठीक है, इसका फर्स्ट कार्बन है, ये सी वन कॉमा इसका फर्स्ट कार्बन है, लेकिन इसका सिक्स कार्बन ही है, तो इसलिए इस ब्रांचिंग को हम क्या कहेंगे, अल्फा वन कॉमा सिक्स, ठीक है, alpha one comma six branching. देखा जाए तो तीनों के तीनों ये क्या है, होमोपॉलीमर है, ठीक है, तीनों के तीनों जो है वो होमोपॉलीमर है। Cyber legend, cyber legend I will block you, last warning, ठीक है, लास्ट वार्निंग, अगर तूने फिर से मैसेज किया तो I will block you, ठीक है, cyber legend you are block.
ठीक है, फ्यूचर गोल्स, ठीक है, I will also block you, ठीक है, अगर तूने भी स्पैम करना बंद नहीं किया तो तेरे को भी ब्लॉक कर दूंगा, तो ध्यान में रख, ब्लॉक हो गया है तू। Future goals, future goal also block, ठीक है। देखो अनब्लॉक किया हमें, तूने मैसेज डिलीट किया इसलिए देखो अनब्लॉक किया, ठीक है, ध्यान में रख। अभी देखो अनब्लॉक किया, लेकिन अभी फिर से तेरा मैसेज दिखा तो देखो अनब्लॉक, देखो सीधा ब्लॉक कर दूंगा मैं, किसकी भी गैंग हो, ठीक है, किसकी भी गैंग हो, मेरे सामने कोई गैंग नहीं चलती इधर, मेरे को भड़काओ मत, ठीक है। हाँ सॉरी बोल रहा हूं इसलिए अनब्लॉक किया देखो अभी। चलिए ठीक है, तो यहीं पे एनसीईआरटी भी वही जो है वो करता है, ठीक है। चलो ठीक है, तो यहां पे देखो ये जो यहां पे बॉन्ड बन रहा है ना शुगर मॉलिक्यूल्स के बीच में, that is a glycosidic bond, ठीक है, that is a glycosidic bond. यहां पे देखो ये लीनियर स्ट्रक्चर बन रहा है, this is a branching, ठीक है, ये ग्लाइकोजन की ब्रांचिंग है जिसमें हमको क्या मिलेगा, ठीक है, alpha one comma six branching में, और लीनियर चेन में हमको alpha one comma four, depend upon the carbon कौन सा ज्वाइंट हो रहा है, ठीक है, तो ये ध्यान में रखना। प्लांट सेल वॉल जो है वो मेडअप ऑफ सेलुलोज होती है, ठीक है, we know that, ठीक है। और यहाँ पे जो पेपर बनता है वो भी सेलुलोज से ही बनता है, जो हम पेपर पे लिखते हैं, नोट्स बनाते हैं, वो भी पेपर से ही बनता है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे कॉम्प्लेक्स पॉलीसेकेराइड्स भी होते हैं, जिसमें जिसमें यहाँ पे देखो कार्बोहाइड्रेट के साथ दूसरे अलग ग्रुप्स भी अटैच होते हैं, जैसे कि अमाइनो ग्रुप्स, ठीक है, अमाइनो ग्रुप्स भी अटैच हो जाते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, मॉडिफाइड शुगर कहते हैं हम इसको, ठीक है, मॉडिफाइड शुगर कहते हैं। उसमें क्या आ जाएगा, ग्लूकोजामाइन, ठीक है, एन एसिटिल गैलेक्टोसामाइन, ठीक है। तो जैसा हमको कहां पे देखने को मिलता है, एक्सोस्केलेटन ऑफ ऑर्थोपोडास में। यहां पे देखो कितना ब्यूटीफुल यहां पे बताया गया, ठीक है। ये आर्मर बोल रहा है कि भैया मैं तेरे को मार डालूंगा, काट डालूंगा, ठीक है, सिंपल सी बात है, ठीक है। अभी यहां पे देखो ये अटैक कर रहा है, ठीक है, यहां पे जो है वो अटैक कर रहा है किसके ऊपर, ये क्रैब के ऊपर। तो ये क्या बोल रहा है, <laughs> तेरी तलवार मेरे आगे कुछ भी नहीं है बाबू मोशाय, तू मुझे कुछ भी नहीं कर सकता। लेकिन ये बोल रहा है कि मैं तेरे को मारूंगा। ये कैसा है आर्मर पहना है तूने भाई, ये कैसा आर्मर पहना है? तो ये बोलता है it is my exoskeleton, जो किससे बना है, वो काइटिन से बना है, ठीक है, काइटिन से बना है।
ठीक है। सो यहाँ पे पोलर आयोनिक लिक्विड जो है हमको देखने को मिलती है, ठीक है। इसमें देखो कौन से बॉन्ड मिलते हैं, यहाँ पे एन एसिटिल ग्लाइक्टोसामाइन जो है हमको यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। एनसीईआरटी भी वही कहता है, ठीक है, ठीक है। एन एसिटिल गैलेक्टोसामाइन जो है यहाँ पे हमको देखने को मिलता है, and it is a homopolymers, ठीक है। ये जो कॉम्प्लेक्स पॉलीमर्स होते हैं this is a homopolymers. तो काइटिन ये क्या हुआ अभी, हेटेरोपॉलीमर हुआ या होमोपॉलीमर हुआ बताओ, ठीक है। अभी मुझे बताओ काइटिन is a homopolymer या हेटेरोपॉलीमर? यहाँ पे एनसीईआरटी क्या कह रहा है, this complex polysaccharides are mostly homopolymers, ठीक है। उसके बाद आज का लास्ट पार्ट आता है, that is nucleic acid, ठीक है, न्यूक्लिक एसिड ये, और फिर हम लास्ट पार्ट नहीं सेकंड लास्ट पार्ट, उसके बाद एक नेचर ऑफ बॉन्ड जो है वो यहाँ पे दिया गया है कि बॉन्ड कैसे फॉर्म होते हैं, उसका नेचर क्या होता है वो हम देखेंगे, लेकिन उसके पहले न्यूक्लिक एसिड जो है वो एनसीईआरटी कॉर्नर में देख लेते हैं। So we know that nucleic acid, acid insoluble fraction में न्यूक्लिक एसिड भी जो है वो आ जाते हैं, सिंपल सी बात है, ठीक है। सो, यहां पे देखो जाए they are the polynucleotides, ठीक है। क्या है nucleic acid are the polynucleotides, मतलब शुगर फॉस्फेट, ठीक है, शुगर बेस एंड फॉस्फेट के जो है वो बुना जुड़ा हुआ होता है, साथ ही में वो पॉलीसेकेराइड्स और पॉलीपेप्टाइड से भी जुड़ जाते हैं, ठीक है, और वो क्या बनाते हैं, डीएनए और आरएनए बनाते हैं, ठीक है, डीएनए और आरएनए बनाते हैं। तो न्यूक्लिक एसिड के लिए जो है वो nucleotide is a basic material जो तीन कंपोनेंट से बना हुआ होता है अलग अलग, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड कहते हैं, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं, हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड कहते हैं, ठीक है। It's and the second monosaccharide that is the third is phosphate bond, ये यही बताया गया है यहाँ पे। और इसमें जो है वो न्यूक्लिक एसिड कौन कौन से होते हैं, एडेनाइन, ग्वानाइन, यूरासिल, साइटोसिन हमको देखने को मिलते हैं, थायमिन देखने को मिलते हैं, ठीक है। और एडेनाइन जो ग्वानाइन है किसमें आते हैं, they are in a pyrimidines, ये हमने ऑलरेडी देखा है, ठीक है। और प्यूराइन और पिरिमिडिन की जो रिंग स्ट्रक्चर जो है वो अलग अलग बनती है इनके साथ, और वो डीएनए और आरएनए जो है वो बनाते हैं, ठीक है। अगर इसमें शुगर जो है वो अगर राइबोस शुगर है, ठीक है, तो वो आरएनए बनाएगा। अगर वहां पे सेकंड कार्बन से अगर ऑक्सीजन गायब है तो वो डीऑक्सीराइबोज बनाएगा, ठीक है। तो उसी के हिसाब से डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड डीएनए या राइबो न्यूक्लिक एसिड आरएनए जो है वो बनता है, वही यहाँ पे जो है वो बताया गया है, ठीक है। और यही जो है यहाँ पे समझाया गया है। प्रोटीन के मॉलिक्यूल में मॉलिक्यूल में हमने ऑलरेडी देखा है, ठीक है, they are the heteropolymers containing strings of amino acids, ठीक है। इनऑर्गेनिक कंपाउंड में आप देखोगे, ठीक है, इनऑर्गेनिक कंपाउंड में देखोगे तो यहाँ पे जो है वो अलग अलग तरह के स्ट्रक्चर जो है हमको मिलेंगे। इनऑर्गेनिक कंपाउंड को हम जो है मॉलिक्यूलर फार्मूला में बता सकते हैं, N A C L, M G C L, ठीक है।
ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स को हम जो है वो डबल मॉलिक्यूल स्ट्रक्चर में बनाते हैं, टू डायमेंशनल स्ट्रक्चर में बनाते हैं हम, ठीक है। स्ट्रक्चर ऑफ मॉलिक्यूल जैसे कि बेंजीन रिंग हो, इसको हम टू डायमेंशनल स्ट्रक्चर में बनाते हैं, ठीक है। फिजिसिस्ट जो है वो थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर में मॉलिक्यूल को बताते हैं, लेकिन बायोलॉजिस्ट, ठीक है, जो बायोलॉजी पढ़ने वाले होते हैं वो क्या बनाते हैं, फोर लेवल में आपको बनाते हैं, ठीक है। तो इसी हिसाब से जो है फर्स्ट अमाइनो एसिड, ठीक है, that is a primary structure जिसमें सिर्फ चेन होगा, ठीक है। लेफ्ट एंड में जो है वो वहां पे अमाइनो ग्रुप होगा, राइट एंड जो है वो लास्ट अमाइनो एसिड जिसमें जो है वो कार्बोक्सिलिक ग्रुप होगा। लेफ्ट एंड को जो है हम एन टर्मिनल कहते हैं, राइट एंड को हम सी टर्मिनल कहते हैं, ठीक है। और ये rigid rod like structure बनाते हैं या रिजिड यहाँ पे जो है वो हेलिक्स स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसको हम क्या कहेंगे, सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स, ठीक है। और इसी हिसाब से जो है यहाँ पे दिया गया है प्राइमरी स्ट्रक्चर जो देखो अमाइनो एसिड से बन रहा है, C double bond N H, C double bond N H, C double bond N H, और ये आगे जाके वही फॉर्म कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पे हेलिक्स जो होते हैं वो कैसा होता है, राइट हैंडेड हेलिक्स, ठीक है, राइट हैंड हेलिक्स जो है वो देखने को मिलता है, सिंपल सी बात है, ओके। और यहाँ पे आप देखोगे तो लॉन्ग चेन जो है फोल्ड होती है जो टर्सरी स्ट्रक्चर्स बनाती है, three dimensional view of proteins, ठीक है। और tertiary structure is absolutely necessary for many biological activities, काफी बायोलॉजिकल एक्टिविटीज के लिए टर्सरी स्ट्रक्चर जो है वो काफी इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। अगर टर्सरी स्ट्रक्चर फॉर्म नहीं होता है तो वहां पे वो बायोलॉजिकल एक्टिविटीज नहीं होती, एंजाइम जो है वो काम नहीं करते अच्छे तरीके से, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है। और कुछ में अलग मोर देन वन जो है चेन यहाँ पे फॉर्म होती है, ठीक है, तो उसको हम क्या कहते हैं, क्वाटरनरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन, ठीक है। क्वाटरनरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन जो है हमको देखने को मिलता है। एग्जाम्पल इसका हीमोग्लोबिन, ठीक है, जिसमें चार सब यूनिट्स होते हैं, two alpha and two beta sub units, ठीक है। और ये क्या करता है, ये हीमोग्लोबिन जो है वो बना लेता है, ठीक है। तो ये हो गया न्यूक्लिक एसिड का स्ट्रक्चर, यहाँ पे आप देख सकते हो सिंपली। और प्रोटीन का स्ट्रक्चर जो है three D N C E R T view में हमने देखा कि कैसे बनता है, ठीक है। अभी जो लास्ट पार्ट है, और कल हम एंजाइम करने वाले हैं, जिसमें लास्ट पार्ट में क्या आ जाएगा देखो, सिंपल सी बात है, that is nature of bond, ठीक है, नेचर ऑफ केमिकल बॉन्ड। यहाँ पे देखो अमाइनो एसिड्स कैसे बनते हैं, यहाँ पे डी एन ए के बारे में जो है बताया गया है, ठीक है। सो डी एन ए में दो चेन होती है, five dash and three dash end, ठीक है, जिसमें जो है वो एंटी पैरेलल स्ट्रैंड्स होते हैं जो एक दूसरे के अपोजिट जाते हैं, ठीक है, एक दूसरे के अपोजिट जो है वो क्या करते हैं, स्ट्रक्चर फॉर्म कर लेते हैं, ठीक है। फाइव डैश एंड में हमेशा फॉस्फेट ग्रुप अटैच होगा, ठीक है, और थ्री डैश एंड में हमेशा ओएच ग्रुप अटैच होगा, ठीक है। और ये जो बैकबोन होता है डी एन ए का, ये कैसे बनता है, sugar phosphate, sugar phosphate, sugar phosphate, और बीच में यहाँ पे जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है वो किससे बनी होती है, ये नाइट्रोजनस बेस, ठीक है, नाइट्रोजनस बेस, इसमें क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो है वो बनी होती है। और ये जो है यहाँ पे शुगर फॉस्फेट, यहाँ पे जो बॉन्ड बन रहा है, ठीक है, यहाँ पे इसको हम क्या कहते हैं, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, इसका एक ईस्टर बॉन्ड, इसका एक ईस्टर बॉन्ड, तो यहाँ पे जो बॉन्ड है that is a phosphodiester bond, यहाँ पे जो बॉन्ड है that is a hydrogen bond, और यहाँ पे जो है न्यूक्लिक एसिड, यहाँ पे नाइट्रोजन बेस शुगर से अटैच हो रहे हैं, यहाँ पे क्या होगा, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, तो ये ध्यान में रखना। एक डी एन ए का स्ट्रक्चर देखा जाए तो एंटी पैरेलल होता है और उसमें जो है ये इसको हम हेलिक्स कहते हैं, ठीक है। ये जो टर्न होता है डी एन ए का ये कितना होता है, ये थ्री सिक्सटी डिग्री का होता है। ये एक पूरा कंप्लीट टर्न जो होता है वो थ्री सिक्सटी डिग्री का होता है। और इसमें जो है एक हेलिक्स में टेन नाइट्रोजनस बेसेस होते हैं, ठीक है, टेन नाइट्रोजन बेस पेयर्स होते हैं। अगर पूरा हेलिक्स जो है वो थ्री सिक्सटी डिग्री ले रहा है तो यहाँ पे आप टेन बेस पेयर प्रेजेंट है, तो सिंपल मैथ अगर आप करोगे तो एक टर्न में कितना डिग्री होगा, थर्टी सिक्स डिग्री टर्न होगा, ठीक है। राइस पर हेलिक्स जो होगा वो कितना होगा, थर्टी सिक्स डिग्री होगा। और यहाँ पे पूरा जो ये हेलिक्स का लेंथ आप देखोगे तो वो थर्टी फोर एंगस्ट्रॉन होता है, ठीक है, थर्टी फोर एंगस्ट्रॉन होता है। तो यहाँ पे दो बेस पेयर में कितना डिस्टेंस हुआ, थ्री पॉइंट फोर एंगस्ट्रॉन। ये हम फिर से देखने वाले हैं कहाँ पे, जब हम मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस जब पढ़ेंगे तब उसको हम उसमें जो है हमको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये हम पूरा डिटेल में वहां पे जो है वो डिटेल में देखने वाले हैं हम, structure of protein, tertiary structure, quaternary structure कैसे बनता है ये हमने देखा, ठीक है। मोनोसैकेराइड्स भी हमने देखा कि कैसे फॉर्म बनते हैं, ठीक है। सो मोनोसैकेराइड जो है यहाँ पे फ्री एल्डिहाइड और कीटोन ग्रुप होता है उसमें, ठीक है, तो इसलिए हम उसको रिड्यूसिंग शुगर भी जो है वो कह सकते हैं। डाइसैकेराइड्स में कोई भी फ्री रिड्यूसिंग शुगर नहीं होता, फ्री एल्डिहाइड या कीटोन ग्रुप नहीं होता, इसलिए उसको हम नॉन रिड्यूसिंग शुगर जो है वो कहते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना, कंडेंसेशन से फॉर्म होते हैं ये बॉन्ड, ठीक है। वो एक तो होमोपॉलीसैकेराइड्स हो सकते हैं या फिर हेटेरोपॉलीसैकेराइड्स हो सकते हैं। होमोपॉलीसैकेराइड्स में क्या आ जाएगा, स्टार्च, सेलुलोज, डेक्सट्रिन, डेक्सट्रेंस। हेटेरोपॉलीसैकेराइड्स में गम्स, अगार, म्यूसिलेज, अल्गिन जो है वो देखने को मिलता है, ठीक है। सो यहाँ पे वही जो है वो एन एसिटिल गैलेक्टोअमाइन से जो है काइटिन बनता है, आर्थ्रोपोडास में पाया जाता है, और यही जो है वो चार में जो है दिया गया है। न्यूक्लिक एसिड दो टाइप के होते हैं, डी एन ए एंड आर एन ए, ठीक है। डी एन ए यही सब इंफॉर्मेशन जो है मैंने आपको यहीं पे बताई है, ठीक है। आर एन ए में जो है यहाँ पे देखो कितना शुगर्स कंटेन फाइव कार्बन्स, ठीक है, और ये क्या होना था यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड्स बना लेते हैं, ठीक है, five dash to three dash, five dash to three dash, this are the nitrogenous base, ठीक है। और ये एंटी पैरेलल स्ट्रैंड्स होता है, फाइव डैश थ्री डैश जो है वो अलग अलग स्ट्रक्चर जो है यहाँ पे देखने को मिलते हैं। न्यूक्लियोटाइड कैसे बनता है, sticky sugar ends, phosphate group and base molecule से बनता है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना, ठीक है, ये पूरा जो है वो मैक्रोमोलिक्यूल्स ध्यान में रखना। अब चलते हैं हम नेचर ऑफ केमिकल बॉन्ड की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे नेचर ऑफ केमिकल बॉन्ड में क्या आ जाएगा, देखो सिंपल सी बात है, ठीक है। नेचर ऑफ केमिकल बॉन्ड में देखो क्या आता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो दो टाइप के बॉन्ड होते हैं, एक होता है ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड और एक कौन से टाइप का बॉन्ड है, ये कोवालेंट बॉन्ड का टाइप होता है। यहाँ पे देखो कोवालेंट बॉन्ड का टाइप जो है वो देखने को मिलता है हमें, और ये दो मोनोसैकेराइड्स के बीच में फॉर्म होता है, ठीक है। और पेप्टाइड बॉन्ड है ये, this is also type of covalent bond, और दो अमीनो एसिड के बीच में जो है फॉर्म होता है।
नेचर ऑफ केमिकल यहाँ पे देखो ये किसमें प्रेजेंट होता है, कार्बोहाइड्रेट और शुगर्स में, ठीक है। ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कार्बोहाइड्रेट और शुगर्स में पाया जाता है, प्रोटीन्स में पेप्टाइड बॉन्ड पाया जाता है। ये कैसे होता है, सी ओ सी जो है वो कार्बो, यहाँ पे ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड होता है, C O N H is जो है वो पेप्टाइड बॉन्ड होता है, ठीक है। और ये कैसे फॉर्म होता है, by hydrolysis of glycosidic bond, ठीक है, बिटवीन the two monosaccharides. और ये hydrolysis of peptide bond between the two amino acid से फॉर्म होता है। यही जो है एनसीईआरटी में आ, बताया गया है, ठीक है। यही जो है वो एनसीईआरटी में यहाँ पे बताया गया है कि आपको ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड और इसका नेचर जो है वो कैसा होगा, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना, ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। नेचर ऑफ केमिकल बॉन्ड यही जो इसमें पूरा बताया गया है कि कैसे कैसे स्ट्रक्चर बनता है। और यहाँ पे फिर वॉटसन एंड क्रिक का डीएनए मॉडल के बारे में जो है बताया गया है कि ये डबल हेलिक्स होता है, एंटी पैरेलल जो है मैच करता है, ठीक है। शुगर फॉस्फेट चेन इसमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये डिहाइड्रेशन से फॉर्म होती है, बॉन्ड कैसे भी फॉर्म होंगे। तो अब लास्ट पार्ट आता है आज के लेक्चर का, that is equilibrium, living equilibrium, ठीक है, लिविंग इक्विलिब्रियम। अभी ये पार्ट काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मेटाबॉलिक बेसिस फॉर लिविंग। तो ये मैंने ऑलरेडी तुमको समझा चुका हूं गाइस कि हमारे बॉडी में मेटाबॉलिज्म होता है, एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक रिएक्शन होती है, ठीक है। एनाबॉलिक रिएक्शन में हमको एनर्जी डालनी पड़ती है तो एंडोजेनिक प्रोसेस होती है, कैटाबॉलिक रिएक्शन में ब्रेक हो जाती है, so that is a catabolic reactions, ये ऑलरेडी मैं समझा चुका हूं। और कैटाबॉलिक रिएक्शन में जो एनर्जी रिलीज होती है जो हम एटीपी के फॉर्म में स्टोर करके रखते हैं, ठीक है। So that is the metabolic basis of living. हमारी बॉडी को मेटाबॉलिज्म करना जो है वो काफी जरूरी होता है। अगर हमारी बॉडी मेटाबॉलिज्म नहीं करती है, मेटाबॉलिज्म नहीं करती है तो we are dead. देखो PHYSICS और केमिस्ट्री में एक इंपॉर्टेंट टाइप आता है, ठीक है, हमारे इसमें जो एक इंपॉर्टेंट टाइप आता है that is, यहां पे देखने को मिलेगा आपको PHYSICS और केमिस्ट्री में आप देखोगे तो इक्विलिब्रियम नेसेसरी होता है। किसी भी प्रोसेस को जो है वो एक स्टेबल स्टेज में लाने के लिए उसमें क्या होता है, इक्विलिब्रियम जरूरी होता है, ठीक है। इक्विलिब्रियम तुमने PHYSICS केमिस्ट्री में पढ़ा होगा आपने, ठीक है, देखा है कि नहीं, इक्विलिब्रियम पढ़ा है कि नहीं, ठीक है। तो इक्विलिब्रियम जरूरी होता है, लेकिन इक्विलिब्रियम आना जरूरी होता है कौन से भी प्रोसेस में, PHYSICS और केमिस्ट्री में हम देखा जाए तो। लेकिन हमारे बॉडी में अगर इक्विलिब्रियम आ जाता है गाइस, हमारे बॉडी में अगर इक्विलिब्रियम आ जाता है, लेकिन PHYSICS और केमिस्ट्री में आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया होगा, ठीक है, कि यहां पे अगर कोई भी प्रोसेस इक्विलिब्रियम में चली जाती है तो वहां पे वर्क नहीं होता गाइस, वहां पे वर्क डन जो है वो स्टॉप हो जाता है, वर्क डन जो है वो स्टॉप हो जाता है, ठीक है, वर्क डन जो है वो कंप्लीटली स्टॉप हो जाता है। तो अभी सपोज हमारे बॉडी में इक्विलिब्रियम आ गया, ठीक है, हमारे बॉडी में अगर इक्विलिब्रियम आ गया तो हम हमारे बॉडी में वर्क डन जो है वो होना स्टॉप हो जाएगा and we will be dead, we will be dead, हम मर जाएंगे, ठीक है, हम मर जाएंगे, सिंपल सी बात है। तो यही एनसीईआरटी कह रहा है कि ये जो लिविंग स्टेट होता है हमारे बॉडी में, ये नॉन इक्विलिब्रियम होता है, ठीक है, नॉन इक्विलिब्रियम स्टेडी स्टेट होता है, और इसी की वजह से जो है ये परफॉर्म कर पाता है वर्क। जिस दिन हमारी बॉडी जो है, ठीक है, ये हमारी बॉडी कॉन्स्टेंटली क्या ट्राई करती है कि ये इक्विलिब्रियम में ना जाए, ठीक है। जिस दिन हमारी बॉडी, ठीक है, जिस दिन हमारी बॉडी इक्विलिब्रियम में चली गई, केमिकल इक्विलिब्रियम की बात कर रहा हूं, केमिकल इक्विलिब्रियम की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, हमारे बॉडी में केमिकल प्रोसेस होती है। तो हिमांशु, सो हमारे यहां पे आप देखोगे जिस दिन हमारी बॉडी इक्विलिब्रियम में चली गई, we are dead, ठीक है, we are dead. तो यही इक्विलिब्रियम में ना जाने के लिए हमें कौन हेल्प करता है? मेटाबॉलिज्म हेल्प करता है, जो हमको एनर्जी प्रोवाइड करता है ताकि हम लिविंग स्टेट में बने रहे, ठीक है। So living state and metabolism are the synonyms, ठीक है। Without metabolism there can not be living state, without metabolism वहां पे लिविंग स्टेट हो ही नहीं सकता। That's why metabolism is a definite feature of living being, ठीक है, that's why metabolism is a definite feature of living being guys, ठीक है, इसलिए ये काफी इंपॉर्टेंट फीचर है लिविंग बीइंग का। देखो समझ में आ गया आपको, ठीक है, ये इसीलिए जो है मेटाबॉलिज्म जो है इसको हमने कहां पे डाला है, इसीलिए मेटाबॉलिज्म हमको डेफिनाइट फीचर में डाला है। तो एनसीईआरटी भी यही कह रहा है कि ब्लड कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ग्लूकोज देखोगे आप, ठीक है, ग्लूकोज में ब्लड कॉन्सेंट्रेशन देखोगे, सॉरी ग्लूकोज का ब्लड कॉन्सेंट्रेशन देखोगे, सॉरी ग्लूकोज का concentration in normal healthy blood आप देखोगे तो कितना आता है, four point five to five millimole आता है, ठीक है। लेकिन अगर आप हार्मोन का देखोगे तो वो नैनोग्राम्स में आ गया, नैनोग्राम्स और मिलीलीटर में आता है। तो ये अलग अलग कंपोजिशन, ये अलग अलग प्रोसेस जो है, या ये वेरी वैरायटी जो है, या फिर ये जो वैल्यू जो है वो चेंज होती रहती है, ठीक है, ठीक है। क्योंकि चेंज क्यों रहती रहती है, क्योंकि यहाँ पे देखो स्टेडी स्टेट में जो है वो कॉन्सेंट्रेशन मेंटेन करने का काम करता है। ये जो मॉलिक्यूल जो है वो कभी ज्यादा हो जाता है उसको स्टेडी स्टेट में लाने का काम करता है, कम हो जाता है उसको स्टेडी स्टेट में लाने का काम करता है। इसी को जो है हम इसीलिए बायोमोलिक्यूल जो होते हैं वो हमेशा कैसे होते हैं, मेटाबॉलिक फ्लक्स में होता है, उनमें कम ज्यादा कम ज्यादा वैरायटीज होती रहती है, लेकिन हमारी बॉडी उसे एक रेट में मेंटेन करने का काम काम करती है, ठीक है। सो एनी केमिकल और फिजिकल प्रोसेस जो स्पॉन्टेनियसली किसकी तरफ जाना चाहती है, इक्विलिब्रियम की तरफ जाना चाहती है, ठीक है, इक्विलिब्रियम की तरफ जाना चाहती है, ठीक है। तो इक्विलिब्रियम, लेकिन हमारी बॉडी उसे क्या करती है, उसको नॉन इक्विलिब्रियम में रखने का कोशिश करती है through the process of metabolism, ठीक है। और यही जो हमको याद में रखना है कि PHYSICS में क्या कहा है कि PHYSICS में कहा कहा जाता है कि अगर कोई बॉडी इक्विलिब्रियम में चली जाती है तो they can not perform the work, वो कोई भी वर्क जो है वो वर्क नहीं कर पाती। सो that is यहाँ पे जो है वो बनाया गया है। सो आज का सेशन यहाँ पे खत्म होता है, ठीक है। सो हम भी जो है वो नॉन इक्विलिब्रियम स्टेट में रहेंगे, हम भी जो है हमेशा फ्लक्स में रहेंगे। होप तुमको पूरा N C E R T line to line clear हुआ होगा। तो लाइक कर दो यार, ठीक है, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो, नए हो तो मजा आया होगा तो। चलिए ठीक है। ये मेरे ये मेरे लेक्चर में ये कहां से आ रहे हैं, स्पैम क्यों कर रहे लोग, कहां से आ रहे हैं ये स्पैमर्स भाई? अभी तो बैच बढ़ा भी नहीं है, अभी तो बैच बढ़ा भी नहीं है, स्पैमर भी आ रहे हैं। आग लगी है क्या किधर, जलन हो रही है किधर? लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। और कल हम पढ़ेंगे एंजाइम्स गाइस, ठीक है। कल हम एंजाइम्स पढ़ने वाले हैं, ठीक है, हम एंजाइम्स पढ़ने वाले हैं और एक बजे कल, और ये चैप्टर हमारा फिनिश हो जाएगा। फिर हम मैं कल डी पी भी दे दूंगा, इसका पी डी एफ भी मैं कल दे दूंगा पूरा कंबाइन करके, ठीक है। TELEGRAM ग्रुप पे तो TELEGRAM ग्रुप ज्वाइन कर लो। और आज साढ़े तीन बजे क्लास नहीं है, रात को डेढ़ बजे आज मॉक टेस्ट है UNACADEMY पे, तो आ जाना, ठीक है, ठीक है। चलो बाय गाइस।